हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel sci-fi study में। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग सर्वसमिका की सहायता से मान कैसे ज्ञात करते हैं ऐसे प्रश्नों को यहाँ पे हल करने वाले हैं। यहाँ पे सर्वसमिका a plus b का whole square और a minus b के whole square पर आधारित प्रश्नों को हल करने वाले हैं। और वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक प्रश्न दूंगा, उस प्रश्न को आपको हल करके कमेंट बॉक्स में उसका आंसर देना रहेगा, ताकि मैं यह समझ सकूं कि जो कुछ भी हमने सिखाया है उसको आप अच्छी तरह सीखे हैं या नहीं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर एक है, ब्रैकेट में टू एक्स प्लस वाई और पूरे का whole square. तो देखिए यहाँ पे यह a plus b के whole square के फार्मूले पे होगा। तो यहाँ पे देखिए plus a, a plus b के whole square का फार्मूला लिख लेते हैं। तो a plus b और इसका whole square. तो फार्मूला क्या होता है, a square plus b square plus two a b, ठीक है, यह आपका फार्मूला होता है। अब यहाँ पे देखिए ए के स्थान पे हम क्या लिख लेंगे, यहाँ पे ए बराबर टू एक्स, यहाँ पे जो दिया हुआ है यह ए का मान है और यह बी का मान है। तो ए बराबर टू एक्स और बी बराबर वाई। यहाँ पे जो पहला मान होगा वह ए का होगा और दूसरा जो मान होगा वह बी का होगा। तो यहाँ पे ए के स्थान पे क्या है, टू एक्स है और बी के स्थान पे क्या है, वाई। अब इसी मान को इस फार्मूले में रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे मान जब रखेंगे तो देखिए ए के स्थान पे क्या रखेंगे, यहाँ पे देखिए ए है तो इस ए के स्थान पे क्या रखेंगे, टू एक्स, ठीक है। फिर प्लस है तो प्लस लगाएंगे, फिर बी, बी के स्थान पे यहाँ पे बी है तो बी के स्थान पे क्या रखेंगे, वाई, और ब्रैकेट लगाकर उसका स्क्वायर है तो स्क्वायर, ठीक है। अब फार्मूला क्या होता है, ए स्क्वायर, तो ए का मान टू एक्स है तो टू एक्स और स्क्वायर जब लगाएंगे तो ब्रैकेट लगाकर इसका स्क्वायर लगाएंगे, ठीक है। ए और बी के जो मान है उसका स्क्वायर करेंगे तो हमेशा ब्रैकेट लगाकर उसका स्क्वायर करेंगे। तो ए का मान टू एक्स उसका स्क्वायर हो गया, प्लस बी, बी का मान क्या है, वाई, तो वाई का स्क्वायर प्लस टू फार्मूले से है, ए का मान क्या है, टू एक्स, तो टू मल्टीप्लाई टू एक्स आप मल्टीप्लाई बी का मान क्या है, वाई, ठीक है।
यहाँ पे कुछ भी नहीं किया गया, केवल फार्मूले को ओपन कर लिया गया A square plus B square plus two A B में। अब इसको हल करेंगे हम लोग। तो देखिए यह जो स्क्वायर है, जब यहाँ पे टू का स्क्वायर करेंगे, टू के स्क्वायर का मतलब क्या हुआ कि टू का दो का दो बार गुणा, यानी दो दूनी क्या हो जाएगा चार। वैसे ही यक्स का यक्स में गुणा होगा, यक्स गुणे यक्स होगा तो यक्स पे पावर टू हो जाएगा, यानी इसका जो मान आएगा वह क्या आ जाएगा आपका फोर यक्स स्क्वायर। वैसे यहाँ पे वाई स्क्वायर का मतलब क्या हुआ कि वाई में वाई का गुणा, जैसे यहाँ पे यक्स में यक्स का गुणा हुआ तो यक्स स्क्वायर हुआ, वैसे ही वाई में वाई का गुणा हो जाएगा तो यह हो जाएगा वाई स्क्वायर। ठीक है, फिर प्लस है तो प्लस। अब यहाँ पे देखिए दो का दो में गुणा हो जाएगा तो दो दूनी हो जाएगा चार, और यक्स और वाई का गुणा हो जाएगा तो यह एक साथ ऐसे आ जाएंगे। तो यह आपका क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, आंसर हो जाएगा टू यक्स प्लस वाई के होल स्क्वायर का जो मान होगा वह होगा four x square plus y square plus four x y. उम्मीद करते हैं कि इस प्रश्न को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर दो है three x minus two y और पूरे का होल स्क्वायर। तो देखिए इस प्रश्न को कैसे हल करेंगे। यहाँ पे, यहाँ पे भी क्या करेंगे, ए बराबर थ्री यक्स, यहाँ पे जो दिया हुआ है वह ए का मान है, तो ए बराबर थ्री यक्स और बी बराबर टू वाई। अब जब यहाँ पे माइनस होगा तो ए माइनस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला लगाएंगे। यहाँ पे जब माइनस होगा तो ए माइनस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला लगाएंगे। तो देखिए क्या हो जाएगा, A square plus B square minus two A B. sarvsamika के जितने फार्मूले हैं उसका भी हमने वीडियो बनाया हुआ है, अगर वह वीडियो आप नहीं देखे हुए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से वह पीछे की वीडियो देख सकते हैं। तो देखिए जब a माइनस बी यहाँ पे, यहाँ पे माइनस रहेगा तो a माइनस बी के होल स्क्वायर वाला फार्मूला, और यहाँ पे अगर प्लस रहेगा तो a प्लस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला लगाएंगे। अब यहाँ पे मान रखते हैं, तो a के स्थान पे क्या रखेंगे, थ्री एक्स, ए के स्थान पे थ्री एक्स, फिर माइनस है तो माइनस बी के स्थान पे क्या है, टू वाई, तो टू वाई, फिर स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा लेंगे। अब फार्मूले में इसको ओपन करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर, तो ए का मान थ्री एक्स, तो यहाँ पे थ्री एक्स का स्क्वायर प्लस बी का मान क्या है, टू वाई, तो टू वाई का स्क्वायर। जो ए और बी का मान है वहां पे ब्रैकेट लगाकर स्क्वायर हमेशा करेंगे ताकि गलतियां ना हो। फिर माइनस टू, उसके बाद ए का मान क्या है, गुणे थ्री एक्स और गुणे बी का मान क्या है, टू वाई, यानी इस फार्मूले पे रख दिया गया। देखिए ए का मान थ्री एक्स था तो थ्री एक्स का स्क्वायर, यहाँ बी स्क्वायर है तो बी का मान टू वाई तो टू वाई का स्क्वायर, फिर माइनस, फिर टू, ए का मान क्या है थ्री एक्स तो थ्री एक्स हो गया और बी का मान टू वाई तो टू वाई। अब इसको और सरल कर लेंगे। यहाँ पे देखिए यह जो स्क्वायर होगा वह तीन का भी होगा और यक्स का भी होगा, तो तीन का जब स्क्वायर होगा यानी तीन का तीन में गुणा तो क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा। यहाँ पे नौ, वैसे ही यक्स का यक्स में गुणा तो यक्स स्क्वायर हो जाएगा, पिछले प्रश्न में हमने आपको बताया है। तो यहाँ पे यक्स स्क्वायर प्लस, यहाँ पे देखिए यह स्क्वायर है तो टू का स्क्वायर होगा यानी टू का टू में गुणा तो फोर हो जाएगा। यहाँ पे वाई स्क्वायर है, यह वाई का स्क्वायर का मतलब कि वाई में वाई का गुणा तो यह वाई स्क्वायर हो जाएगा। तो यानी इसको क्या लिख सकते हैं, फोर वाई स्क्वायर, फिर माइनस है तो माइनस। यहाँ पे देखिए जो अंक है उसका एक साथ गुणा करेंगे तो दो तिहाई छह दूनी बारह, और यक्स और वाई का गुणा हो जाएगा तो यक्स वाई हो जाएगा। यानी आपका मान क्या आया students, three x minus two y पूरे के होल स्क्वायर का मान आया नौ x square plus four y square minus बारह यक्स वाई। तो उम्मीद करते हैं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए तीसरे प्रश्न को हल करते हैं। तीसरा प्रश्न है आपका टू प्लस यक्स पूरे का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे बीच में प्लस है तो a plus b के होल स्क्वायर का फार्मूला लगेगा, जहां पे a के स्थान पे क्या है, पहला मान जो होगा a का होगा और दूसरा मान b का होगा। तो यहाँ पे a बराबर टू और b बराबर यक्स। अब यहाँ पे फार्मूला लगाएंगे हम लोग a plus b के होल स्क्वायर का। फार्मूला क्या होता है, a plus b का होल स्क्वायर का फार्मूला होता है a square plus b square plus two a b. अब यहाँ पे मान रखते हैं तो देखिए a के स्थान पे क्या है, टू है तो टू रखेंगे, फिर प्लस है तो प्लस, b के स्थान पे क्या है यक्स, फिर स्क्वायर है तो स्क्वायर कर देंगे। ठीक है, अब फार्मूले में क्या है, ए स्क्वायर यानी ए का मान टू है तो टू का स्क्वायर, ए और बी के मान पे ब्रैकेट लगाकर स्क्वायर करेंगे, प्लस बी का मान क्या है यक्स, तो यक्स स्क्वायर, फिर प्लस टू, टू के बाद टू फार्मूले से है, ए का मान क्या है टू और बी का मान क्या है यक्स, अब इसको हल करते हैं तो देखिए यहाँ पे टू का स्क्वायर यानी टू का दो का दो बार गुणा तो दो दूनी चार, ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा चार, फिर प्लस है तो प्लस, यहाँ पे यक्स का स्क्वायर है यानी यक्स का यक्स में गुणा तो यक्स स्क्वायर हो जाएगा, फिर प्लस दो का दो में गुणा तो चार हो जाएगा और यक्स, तो यहाँ पे टू प्लस यक्स पूरे के होल स्क्वायर का मान हो जाएगा four plus x square plus four x. या इसी को आपको ऐसे भी लिखा हुआ मिल सकता है, इसको सजा कर अगर लिखेंगे तो क्या होता है कि बड़ी घात हमेशा पहले लिख लेते हैं और छोटी घात को बाद में लिख लेते हैं, यानी ऐसे भी लिखा हुआ मिल सकता है x square plus four x और प्लस फोर, ऐसे भी आपको लिखा हुआ मिल सकता है, ठीक है। दोनों मान सही हैं, यह भी सही है, यह भी सही है। इसमें क्या है, पदों को बस इधर उधर कर दिया गया है, ठीक है, बड़े घात से छोटे घात के रूप में सजा लिया गया। तो उम्मीद करते हैं स्टूडेंट्स कि यह तीनों प्रश्न आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। आपको यहाँ पे चौथे प्रश्न का आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। चौथा प्रश्न है आपका फाइव एक्स माइनस सेवन और इसका स्क्वायर, यहाँ पे स्क्वायर छूट गया है, फाइव एक्स माइनस सेवन का होल स्क्वायर, ठीक है। इस प्रश्न का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है ताकि मैं यह देख पाऊं कि जो कुछ भी हमने सिखाया है कि आप अच्छी तरह सीखे हैं या नहीं। तो कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर दें स्टूडेंट्स। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद स्टूडेंट्स, जय हिंद, जय भारत। और प्रश्न नंबर चार का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। धन्यवाद।